अब मैं आपको बताती हूं हिंदू धर्म में शक्ति की अवधारणा क्या है। हमारे शास्त्रों में शक्ति के प्रतीक माने जाने वाली मां दुर्गा के लिए क्या कहा गया है। सृष्टि स्थिति विनाशनाम शक्ति भूते सनातनी गुणाश्रये गुणमये नारायणी नमोस्तुते। इसका अर्थ है मां दुर्गा सृष्टि, पालन और संहार की शक्ति है। सनातनी देवी गुणों का आधार और सर्वगुणमयी है। मैं आपकी वंदना करती हूं। हमारा देश सदियों से शक्ति के इस रूप की आराधना करता आया है। शक्ति के आगे हिंदू समुदाय के लोग अपना सिर झुकाते हैं, उनसे आशीर्वाद लेते हैं। राहुल गांधी शक्ति से लड़ रहे हैं या मोदी से लड़ रहे हैं? राहुल गांधी की लड़ाई आखिर किसके साथ है? और इस जंग में जनता राहुल गांधी के साथ है या फिर मोदी के साथ है? अब ये तो 4 जून को पता चलेगा, लेकिन शक्ति क्या है ये मैं आपको समझाती हूं। जब भी शक्ति की बात आती है तो दो शक्तियों का जिक्र होता है। एक शक्ति जो नारी का स्वरूप कही जाती है, जो मातृशक्ति कही जाती है, जो जननी कही जाती है, और दूसरी शक्ति है दैवीय शक्ति। हमारा समाज सदियों से इन दोनों शक्तियों की पूजा करता आ रहा है। हमारे शास्त्रों में कहा गया है यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते रमन्ते तत्र देवता, यानी कि जहां नारियों की पूजा होती है वहां देवताओं का वास होता है। जहां मातृशक्ति मजबूत होती है वो समाज समृद्ध और खुशहाल होता है। इसी तरह हमारे शास्त्र दैवीय शक्ति की महिमा से भरे पड़े हैं और बहुत सारे लोगों की जिंदगी इस शक्ति की पूजा के बगैर तो होती ही नहीं। आज इसी शक्ति को तेलंगाना की रैली में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भी नमन किया।
मेरी इन माताओं बहनों की तरफ से, माताओं बहनों, आपको मैं शक्ति के रूप में पूजा करता हूं। मैं भारत मां का पुजारी हूं। मैं आप शक्ति स्वरूपा सब माता बहन बेटियों का भी पुजारी हूं। इंडिया अलायंस ने कल अपनी घोषणा जाहिर कर दी है। घोषणा पत्र उनका जाहिर हो गया है और इसलिए लड़ाई एक तरफ शक्ति के विनाश के लोग करने वाले लोग हैं, दूसरी तरफ शक्ति की पूजा करने वाले लोग हैं। मुकाबला 4 जून को हो जाएगा। कौन शक्ति का विनाश कर सकता है और कौन शक्ति के आशीर्वाद प्राप्त कर सकता है, इसका मुकाबला 4 जून को हो जाएगा।
राहुल गांधी ने शक्ति पर विवाद की शुरुआत ऐसे समय पर की है जब चैत्र नवरात्रि की शुरुआत होने जा रही है। इस साल चैत्र नवरात्रि की शुरुआत 9 अप्रैल से हो रही है और खास बात यह है कि यहाँ नवरात्र का अनुष्ठान 17 अप्रैल को राम नवमी के साथ संपन्न होगा। तो इसके तुरंत बाद 19 अप्रैल को लोकसभा चुनाव के पहले चरण की वोटिंग भी शुरू हो जाएगी। इस बात को सभी जानते हैं कि प्रधानमंत्री मोदी पूरे नवरात्र के दौरान व्रत रखते हैं। प्रधानमंत्री मोदी देश में हो या फिर विदेश में हो, उनका ये सिलसिला टूटता नहीं है और ना ही व्रत का सिलसिला टूटता है। प्रधानमंत्री मोदी के कामकाज पर कोई असर नहीं पड़ता है। वो इस दौरान भी उसी शिद्दत के साथ कामकाज करते रहते हैं जैसा कि वो सामान्य दिनों में करते हैं। प्रधानमंत्री मोदी कई बार कह चुके हैं कि उन्हें भक्ति से शक्ति मिलती है। कहीं ऐसा तो नहीं कि राहुल गांधी ने ऐन मौके पर बड़ी चूक कर दी है। राहुल गांधी ने हिंदू शक्ति से लड़ने की बात की, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस स्टेटमेंट से राहुल गांधी ने सीधे सीधे आधी आबादी के साथ साथ सनातनी मान्यताओं को मानने वालों को भी नाराज कर दिया। धर्म की मान्यता में आदि शक्ति का अपमान किया, लड़ने की बात की। अगर राजनीतिक रूप से देखें तो देश की आधी आबादी को खुद से दूर भी कर दिया। शिवाजी पार्क से लेकर तेलंगाना के मैदान तक शक्ति शब्द में राहुल की समझ और राजनीति पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की पकड़ क्लियर दिखाई देती है। ये बात हम क्यों कह रहे हैं, इसे आपको समझाते हैं अब इस ग्राफिक्स के जरिए। साल 2019 के लोकसभा चुनाव में जहां 43.1 करोड़ महिला मतदाताएं मतदाता थीं, तो वहीं 2024 में यह आंकड़ा बढ़कर 47.1 करोड़ तक पहुंच गया। पांच साल में महिला वोटर्स की संख्या में चार करोड़ का इजाफा हुआ। सभी सियासी दलों का टारगेट यही सैंतालीस दशमलव एक करोड़ महिला वोटर्स ही थी। आधी आबादी जिसके साथ जाएगी, दिल्ली की कुर्सी पर भी वही कब्जा करेगा। इस लिहाज से लोकसभा चुनाव में महिला फैक्टर कितना महत्वपूर्ण हो जाता है, ये भी समझिए। प्रधानमंत्री मोदी ने चुनाव से पहले एक तिहाई आबादी को आरक्षण का कानून दिया। जो काम दशकों से नहीं हुआ था उसे प्रधानमंत्री मोदी ने एक झटके में पूरा कर दिया। बीजेपी को उम्मीद है कि इसका असर आने वाले लोकसभा चुनाव में भी दिखाई देगा। जरा इसको और डिटेल में समझाती हूं। 2019 से क्या-क्या कुछ बदला है और क्यों महिला वोटर्स को लेकर प्रधानमंत्री मोदी इतने एश्योर नजर आते हैं, जरा इसे आप एलईडी के जरिए समझिए। इस बार महिला वोटर्स की संख्या में 9.3 परसेंट का इजाफा हुआ है, वहीं पुरुष मतदाताओं में सिर्फ 6.9 परसेंट का इजाफा हुआ है। मतलब ये कि पिछले पांच साल से महिला वोटर्स पुरुष वोटर्स के मुकाबले ज्यादा बढ़े हैं।
सभी राजनीतिक दल महिलाओं को अपनी तरफ खींचने की हर संभव कोशिश में लगे हुए हैं और ठीक ऐसे ही वक्त में शक्ति की बात करना, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जहां उस शक्ति की आराधना कर रहे हैं, राहुल गांधी कह रहे हैं उनकी लड़ाई शक्ति से है। सभी सियासी दल महिला वोटर्स को लुभाने की पूरी कोशिश करते हैं, चाहे वो चुनावी रैलियों की बात हो, मैनिफेस्टो की बात हो, महिलाओं के लिए योजनाओं का जिक्र हो, हर कोई महिला वोट के पक्ष में अपना, इन्हें अपने पक्ष में करना चाहता है। और ऐसा क्यों है, इसके पीछे भी एक खास कारण है, वो अब आपको समझाती हूँ। महिलाओं का हमेशा से जो वोट रहा है वो साइलेंट वोट रहा है। आपके घर में भी आपकी दादी होंगी, नानी होंगी, माँ होंगी, महिला अपनी सोच अपनी समझ के हिसाब से मतदान करती हैं। महिलाएं राजनीतिक बहस से दूर रहकर अपना वोट खुद तय करती हैं। एक और बड़ा फैक्टर है कि महिला जातिवादी राजनीति से भी दूर रहती है। महिलाओं को अपने घर की चिंता पहले होती है और जो सरकार उनके बजट को लेकर, उनके बच्चों की शिक्षा को लेकर, उनके फ्यूचर को लेकर और साथ ही साथ उनकी सिक्योरिटी को लेकर उन्हें आश्वस्त करती है, महिलाओं का वोट वहीं जाता है। महिलाएं उस पार्टी का समर्थन करती हैं। तीसरा फैक्टर यह है कि महिलाओं पर लोकल पॉलिटिक्स का कोई असर नहीं पड़ता जब तक कि मामला बहुत गंभीर ना हो, वो लोकल पॉलिटिक्स से भी दूर रहती है। महिला पहले ये तय करती है कि उन, उन्हें वोट कहाँ करना है, किस पार्टी को करना है। और अमूमन आप देखिएगा कि जो बड़ी पिक्चर होती है, यानी प्रधानमंत्री का जो चेहरा होता है, उसी के आधार पर महिलाएं अपना वोट तय करती हैं। 2014 के लोकसभा चुनाव से पहले बीजेपी का महिला वोट बैंक बहुत मजबूत रहा है। देश की आधी आबादी बीजेपी के साथ खड़ी नजर आती है। स्टेट वाइज बात करें तो बीजेपी को मिले टोटल वोट में बड़ा हिस्सा महिला वोटर्स का होता है। पिछले लोकसभा चुनाव में गुजरात की बात करें तो बीजेपी को बासठ फीसद वोट मिला था, इसमें चौसठ फीसद वोट तो महिलाओं ने ही दिया था। मध्य प्रदेश की बात करें, कुल वोट का अंठावन फीसद हिस्सा बीजेपी को मिला था, जिसमें तिरपन प्रतिशत महिलाओं ने बीजेपी कैंडिडेट के लिए मतदान किया था। राजस्थान में बीजेपी को टोटल अंठावन प्रतिशत वोट मिला था, जिसमें संतावन फीसद महिलाओं ने बीजेपी उम्मीदवारों पर भरोसा जताया। कर्नाटक में बीजेपी ने इक्यावन फीसद वोट हासिल किए, इसमें तिरपन फीसद महिलाओं ने मोदी की उम्मीदवारी पर मुहर लगाई। बिहार की बात करें तो बीजेपी ने यहां तेईस प्रतिशत वोट हासिल किया, जिसमें से 25% से ज्यादा महिलाओं ने बीजेपी के पक्ष में वोट किया। महाराष्ट्र का डेटा भी आप देखें, महाराष्ट्र में बीजेपी के 27 प्रतिशत वोट में 27% महिलाओं का शेयर शामिल है। ममता बनर्जी के गढ़ पश्चिम बंगाल में बीजेपी को लगभग 40 प्रतिशत वोट मिला, जिसमें 38 प्रतिशत महिलाओं का वोट भी शामिल था। और उत्तर प्रदेश में भी बीजेपी को उनचास प्रतिशत वोट मिला, इसमें अड़तीस प्रतिशत महिलाओं ने बीजेपी कैंडिडेट को चुना। ओडिशा की बात करें तो वहां भी कमोबेश एक ही सी सूरत नजर आती है, जहां पर बीजेपी महिलाओं के बीच में ज्यादा पॉपुलर नजर आती है। अब ये तो बात हुई स्टेट वाइज किस तरीके से महिलाओं ने बीजेपी पर अपना विश्वास जताया, प्रधानमंत्री मोदी के चेहरे पर अपना विश्वास जताया। मोदी ने एक बार कहा था कि उन पर दैवीय शक्ति की कृपा है। नरेंद्र मोदी पर अब किसी ईश्वर की कृपा है या नहीं है ये तो ईश्वर ही जानते हैं, लेकिन जो सामने प्रत्यक्ष और स्पष्ट नजर आता है वो ये कि प्रधानमंत्री मेहनत करना जानते हैं। राजनीति पर उनकी पकड़, उनकी समझ, उनकी शक्ति, उनकी पॉपुलैरिटी है। उनका तजुर्बा, उनकी हिम्मत, उनकी मेहनत और पब्लिक से कनेक्ट उनकी शक्ति है। उनके बोलने का अंदाज हो या भविष्य का भारत बनाने की उनकी इच्छा शक्ति हो, इसी में उनकी असली पावर है। और ये बात सिर्फ हम नहीं कह रहे हैं, बल्कि ये बात तो राजनीतिक रणनीतिकार भी कहते हैं। प्रशांत किशोर प्रधानमंत्री मोदी के साथ लंबे वक्त तक काम कर चुके हैं। हाल ही में प्रशांत किशोर हमारे खास शो आपकी अदालत में IndiaTV के एडिटर इन चीफ रजत शर्मा के मेहमान थे। इस दौरान जब रजत शर्मा ने पीके से मोदी की ताकत के बारे में पूछा तो इनका क्या जवाब था वो आपको भी सुनना चाहिए।
मुझे ऐसा लगता है कि मोदी जी जो उनका अपना एक्सपीरियंस है, अगर आप मैं इस तरह से बताऊं कि मोदी जी की ताकत क्या है। मोदी जी की ताकत ये नहीं है कि वो बहुत बड़े ओरेटर हैं। मोदी जी की ताकत ये नहीं है कि वो हिंदुत्ववादी सारी शक्तियां उनकी मदद कर रही। मोदी जी की ताकत ये है कि जो 45 साल का उनका एक्सपीरियंस मिक्स है, 15 साल तक जब मोदी जी संघ के प्रचारक थे तो उन्होंने शायद फर्स्ट हैंड समाज को बहुत करीब से जाना, समझा, उसके साथ काम किया। फिर 15 साल वो बीजेपी में राजनीतिक कार्यकर्ता के तौर पे, पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजर के तौर पर उन्होंने पॉलिटिकल पार्टीज को बनाने, चलाने, इलेक्शन लड़ने को समझा। फिर करीब 15 साल एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पे, पहले चीफ मिनिस्टर और प्रधानमंत्री। अगर आप इस 45 साल के एक्सपीरियंस मिक्स को साथ में कर दें तो देश में बहुत कम लोग होंगे जिसको इस तरह का डाइवर्स एक्सपीरियंस होगा। यही वजह है कि कई बार पत्रकार कहते हैं कि Modi ji can literally second guess की पब्लिक क्या सुनना चाहती है। वो क्या पब्लिक सुनना चाहती है, ये सेकंड गेस मोदी जी इसलिए कर पा रहे हैं कि उन्होंने 45 साल समाज, राजनीतिक कार्यकर्ता के तौर पर, सामाजिक कार्यकर्ता के तौर पर और एडमिनिस्ट्रेटर के तौर पर अपना समय बिताया है। बिना इस प्रयास के आप इस तरह की क्षमता नहीं डेवलप कर सकते।